कि इस्टोराजी सिंप्लिफैड में आपका स्वागत है जो तिसी स्वरा में आज हम बात कर रहे हैं कि आपको जब यापार करते हैं तो जातक और जातिक्या के कुल्ली में ऐसे योग बने रहते हैं जो कि आपको धुका दे सकते हैं तो अगर आपको धुके बाज योग को दे तो जो हम बताने जा रहे हैं वो सरल तरीके से आप समझ सकते हैं। सवरुपतम तो आपको देखना है कि जब भी राहू ग्रह जो ब्रह्म का दोख्य का ग्रह होता है । अगर उसकी इस्थिती खराब है और उसके साथ में बुद्ध ग्रह जो है कमजोड रस्तिति में है बुद्ध जरहा है अपका फ्रेम का भी काम करता है तो राहु और बुद्ध गरहा का जब भी आपका तालमेल बैठता है यूति सम्मऺन बनता है दस्टी समं बनता है अच्छे बाहों में इनकी यूति नहीं होती है और ये 66-42 में मालव बैठ रहे हैं। तो आपको मानंगे चलीए कि जो भी जातक और जातिका कि कुझली में ऐसे योग हैं वो आपको धोका जरूर देंगे यापार अवे साजयदारी मैं क्यूंकि जब भी यह योग लगनक में बनेगे तो यह पहला भाव आपका यख्तित होता है। यहां पर बनेगी तो यहां पर बुद्ध और रहों की यूटि इस्ति खराब कर देगी और ऐसी कर्मिस्तान पर भी इस तरह का प्रभाव आएगा तो यह इस्ति खराब करेगे और 6-8-12 भाव जो इसका फ्रेव और इसमें धोका देने के योग बनेंगे अगर यहां पर भी रहों और बुद्ध की यूटि बनती है या दस्ति संबन्द बनते हैं तो यह प्रैसानिया आपको उत्पन हो सकती है तो इन जनरल आप बोल सकते हैं कि राहू जो ब्रहम का का कारक है और बुद्ध जो है यापार का जो कारक है वो अच्छी स्थिति में नहीं है और वो भी फ्रेव करता है तो बुद्ध और राहू का अगर योग बन रहा है कुंडली में तो यह आपको धोका देने के योग बन जाता है तो आप अपने कुंडलियों का विश्ट्रेशन जरूर कीजिए और देखिए अगर राहू और बुद्ध का इस तरह का योग बन रहा है यह आपको जरूर धोका देगा अगर राहू आपका खराब इस्तिति में है या बुद्ध आपका नीच का है अस्त है और सतुरासी में है और रहू के साथ में बैठा हुआ है तो यह इस्तिति बनेगी तो आपको अगर और डिटेल में और भी वीडियो हमने यापार से रिलेटेट बने हुए है वह हमाई जो चैनल एस्टराइज सिंप्लिफाइड उसको अगर आपने सब्क्राइब नहीं किय है तो सब्काइब कर दीजिए साथ साथ में आपको अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को भी लाइक और शेयर कीजिए और और हमारी चैनल पर यापार से संबंधित वीडियो अपलब्द है उनको जरूर आप देखिए और उनका लाब उठाईए और आपको हमार वीडियो को लाइक किया शेयर किया चैनल को सब्काइब किया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद